और बहुत चुकी है लाल केले की प्राचीर के पास और बस थोड़ा ही समय काउंडाउन शुरू हो चुका है द्वजा रोहन और ये द्वजा रोहन का दो में तो तो हुआता है अधडर को शीरा है कर दो! ऎंटरसेना परेस्टमंग कर दो! ऎंटरसेना परेस्टमंग कर दो! राश्ची धज फैराया गया है और राश्ची धज गार्ड के जवान इस समय नालकले की प्राचीर के सामने से प्रस्थान कर रहे हैं और यहां पर वायु विचरन करती हुए नजर आ रहे हैं तो एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर लाइन एस्टन फॉर्मेशन में जहां पर विंग कमांडर अंबर अगरवाद और विंग कमांडर राहुल नैनवाल पुश्प वर्शा कर रहे हैं उपस्थित जन समूँ उपर मन में फूल खिल रहे हैं और आकाश से भी पुश्प वर्शा हो रही है और भारत मना रहा है अपना स्वाधीनता दिवस उच्थित बढ़ती हुई उस अवजर के लिए जिसकी प्रतीक्षा वर्श भर रहती है as freedom reigns supreme well so does the rain and so do the flowers national flag guard marching off away they'll come back towards the closure of the program तो ये सीधी तस्वीर आप देख रहे हैं लाल किले की प्राचीर से प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी ने तिरंगा फैराया और उसके बाद माज़ पास किया जा रहा है सेरा के जवानों की तरफ से आज बड़ी घोशना है क्या होंगी इस पर बेसबरी से निगाहे ठीकी है क्योंकि ध्वजा रोहन कर दिया गया है 2014 में बड़ी घोशना स्वच भारत अभ्यान और make in India जो बड़ी घोष्णा है वो प्रदान मंत्री की तरफ से की गई थी और बड़ी बात तो ये है कि पियम मोधी ने खुद को प्रदान सेवक बताया था 2015 में बड़ी घोष्णा स्टाट अप इंडिया की थी देश को ब्रस्टा चार मुक्त बनाने का लक्ष तैक किया गया था 2016 में प्रदान मंत्री फसल बीमायोजना प्रगती प्रोजेक्ट की घोष्णा की गई और बड़ी बात तो ये है कि बलुचिस्तार में मानव अधिकारों के आनन की कड इनिंदा की गई लाल किले की प्राचीर से 2017 में बड़ी घोष्णा जमो कश्मीर समस्य सुलजाना न्यू इंडिया